तो आज हम इंट्रूडिस करने वाले हैं इसके इंदर नए फीचे जो रिसेंटली मैंने फिशिकार डटकम से लिया था अपने देखा होगा मैंने अम्राव सिंग वीडियो बनाई थी तो था डिले हो चुका वीडियो डालने के लिए क्योंकि बहुत सारे इस्ट विजिटिं पर भी आते रहते हैं तो इसलिए थोड़ा बहुत अगर जेबरा स्नेल इस तरह के स्नेल डालते हैं तो वह क्या करेंगे छोटे-छोटे स्नेल से या उनके अंडे हैं उनको खाकर खतम कर देंगे और जो आलगे हैं उसको भी खाते रहेंगे तो यह बेनिफिट होगा इनका अब खाएंगे अपल स्नेल को आरोना भी खाएगी प्लाइट फिख जाएगी और अगर प्लैंटे टैंक में प्लैंट को खाना स्टार्ट कर देंगे यह आपल स्नेल इसलिए जेबरा स्नेल ही ओन्ली इसके साथ वह ही डालूंगा और यहां पर है हमर पास नियुण टेड्र नियुण टेड्रास एक डेजन मैंने मंगवाया है 12 इसमें मैंने गपीज डाली भी थी तो बहुत सरा लोग बोले थे आलड़ी आपके पास गपीज टैंक है फिर गपीज टैंक क्यों दोदो गपीज टैंक अच्छे नहीं लगते थोड़े दूसरे फिश दूडिस करो जै तरह हम दो दूसरी टैंक है उसमें शिफ्ट कर देते हैं उसके लिए मैंने मंगवा लिया था वहां पर अवेलेबल है ताकि इस तरह की काम आ जाती है तो भी मैं जो गपीज है यह वाली निकालने को मैं मनी नहीं कर रहा इसके नहीं डालने के लिए फिर भी मैं क्या करने अब दूसरा option नहीं है तो निकाल लेता हूं इसके लिए डाल देता हूं अभी जो वो टाइगर से वह वाली है उसके में छोड़ देते हैं बाद में निकाल करें क्योंकि काफी ब्यूटिफुल है तो इसके अंदर चलो निकाल देता हूं क्योंकि एक टैंक अलग कम्प्रि खिल देबरास सब्सक्राइब जो यह वाले हैं और यूटेटरास और को डालने के से पहले हमको 10 इसके इसे प्लोटिंग करना है क्योंकि दोनोंका टैंबरीचर अलग है यह बहुत काफी टाइम से 2-3 अन से ट्रावल करके आई है इसका अलग रहता है कारने के छोड़ देन सिर्फ फिशेस को निकाल के से डालना है पानी नहीं डालना क्योंकि पानी बहुत गंदा रहेगा और पानी के जो खतम होकर रहे जाता है क्योंकि यह ट्रॉल करने की वज़े से तो इसलिए हम सिर्फ दस मिनिट के फ्रोटिंग ले डाल देते हैं कही ट्यांक है डर भी लगता के हैं तो दीखे हैं अहीं पर इसमें दो आपल स्नेल हैं और दो हैं यह यह जेबरा स्नेल स्नेल निकाल के मैं दो स्नील अपने पास नहीं रखोंगा यह किसी कजीन और कि देता है तो वो खा जाएंगे चुदह कि एक आपर स्नेल है युवा लाइस में डाल रहा हूं एक और एक डाल रहा हूं इस गपी टैंक अंदर और यह आपर स्नेल इसा ही रखता हूं बाद में तो अभी दस मिनिट हो चुके हैं 10 मिनिट से तकरिबन ज्यादा हो चुके मैंना क्यूंकि रिक्स लेना नहीं चाहता इसलिए मैं 10 मिनिट से यदा ही इसके इंदर रखा था तो अभी इस फिशर्स को से नर डाल देते हैं यह पकड़ा हो इसा पकलिया तो अभी फिलाल हमने इसके अंदर नियों टेटा डाल चुके हैं देखें काफी ब्यूटिफुल लग रहे हैं अभी इनका कलरेशन इतना आया वह नहीं है क्योंकि यह अभी नहीं ट्रावल करके हैं इसलिए थोड़ा वह टाइम जाएगा तो यह अच्छे से अपना कलर दिखाएंगे थोड़ा प्लानेट टैंग में रहेंगे उनका प्लानेट टैंग का थोड़ा उनको कलरेशन सब मिलेगा दीरे दीरे उनका कलर जो है वह डार्क हो जाएगा अब इसमें सिर्फ नियोन टैट्रास हैं और बाकी स्नेल्स हैं एक जेबरा स्नेल्स हैं जेबरा स्नेल कहां गया पता नहीं कहीं जाकर बैठाव शायद तो अभी जेबरा स्नेल्स हैं इसके नियोन टैट्रास हैं ट्वेल तो आने वरे दिरों में इसके अपडेट्स मिलते रहेंगे इनका कलरेशन और डार्क होगा अभी थोड़ा बहुत ये फेड है क्योंकि ट्रांस्पोरेशन में आने के विजए से इनका कलर फेड हो रहता है गपीस को जितने भी गपीस से इसमें मैंने निकाल दिया है इनका दिख सकते हैं ये पूरे लाइव है जितने भी श्रीम्स तेहां पर आपको दिखाता हूं वन वैंबई वन करके गुर देखियें वाँ पर गोल्ड़न स्नेल है गोल्ड़न श्रीम से वो बैठा हुआ है और यहां पर भी देखिए यहां पर भी श्रीम्स बैठे वे हैं और ब्लू श्रीम्स भी है, थोड़े सिंदर हाइड रहते हैं, वहां पर एक रेट श्रीम्स है, सारे श्रीम्स जितने भी थे पूरे अभी भी अलाइव हैं, मरे वें नहीं है, तो बस यही अप्डेट था अच्का, आने वाले दिरों मे आपको ये जब सेट हो जाएंगे एक बार इनका कालरेशन डार्क हो जाएगा जब ये अपने आप में स्कूलिंग बनाना स्टार्ट कर देगी उस टेम पे आपको इसका अपडेट दे दिया करूंगा तो ये कैसा लगा आपको मेरा टैंक प्लानेट टैंक जो है ये कैसा लगा और इसके अंदर जो अभी मैंने नियो इन्टेटर जाला है उसके बारे में आपका क्या कहना चाहते हो मुझे कमेंड करके कह सकते हो और भी एक मैं और एक डिजन लाकर डालूँगा ताकि ये स्कूलिंग में मिक्स फिरते रहेगी तो और भी आच्छा लगेगा तो ये है मेरी गपी स्टैंक गपी स्टैंक में जितने प्लांट्स थे सारे के सारे अभी भी अच्छे से ग्रो हो रहे हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है काफी अच्छे हैं लोर CO2 प्लांटेनस के लिए मैं हफ्तेमें एक बार 30 परसंट परचन करता हूं और जबहीब पानी चेंच करता हूं ये दो क्याप मैं मेडिसिन डाल देता हूं ज्समें प्लांट्स ग्रो करने में हेल्ब होता है हफते में एक दो बार जो है मैं हल टैंग में दो दो क्याप डाल देता हूँ एवरी त्री तू फोर देस वन टाइम और तीस परशंट पाने चेंज कर देता हूँ लाइटिंग आच्छे दस घंटे जाता हूँ जिसकी वज़े से इनकी ग्रोथ अभी तक अच्छी है एक भी प्लैंट्स मरा हुआ नहीं है काफी अच्छा इनकी ग्रोथ हो रही देह सकते हैं अदुन काफी अच्छे से ग्रोव हो रहे है अभी थोड़े यह घांए्ट करेंगे क्योंके नया है इसलिए थोड़े दिन जाएंगे इस अच्छे हो जाएंगि Tok जब भी हम सामने जाएंगे, क्रिष्ट करने के लिए सामने आएंगे, फूड मांगने के लिए सामने आएंगे, तो वो आपडेट्स आपको दे दिया करूगा, आने व disgu दिनो में, तो चानल को जोर्ट सब्सक्राइब करेंड ना, तरह के अब्डेट्स पाने के लिए थैंक यू फर उजिए अब्रेट्स की अब्रेट्स पाने के लिए थैंक यू फॉर और रहें तो यह देखे दूसरा जिन है दालने के दूसरी विजन बाइब 24 घंटे तकरीब नो हो चुए है पहले उनका बहुत फेट था आप खुद देखें होंगे वीडियो में इतना फेट कलर हुआ था यह तो 24 घंटे की बात की बाद है और दो तीन दीन जाएंगे तो और भी अच देखना सही रहता है तो दीखें अभी 12 घंटे बाद तकरीवन कितना अच्छा कलर दिखा रहे हैं पहले तो कलर ऐसा लग रहा था जैसा फिशेस फेड होगी है बीमार हो गई है अभी कलर कितना अच्छा देखा पहले क्या होता था फिशेस हाई डुआ करते था अभी हमेने तो देखें अभी थोड़ा बहुत अच्छा लग रहा है अभी फिशेस नियोने टेट्रा के लिए से और भी थोड़े लाकर डालूंगा मैं थोड़े दिन जाने तो बाद में एक चार पांच दिन के बाद पूरे उपर ये घूमते रहेंगे फिरते रहेंगे स्कूल ब्यास हैं तो शेर जोरूर करना उस पर हम वर्क करेंगे थैंक यो फर वाचिंग फिर एक नई टोपिक साथ मिलेंगे जब तक के लिए नमस्ते गुडबाई